Hello friends, very good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो यह वीडियो है यह फुली डेडिकेटेड है दो इंपॉर्टेंट टेस्ट जो Loco Pilot द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं। One is the brake feel test and another is the brake power test. तो इन्हीं दो टेस्ट के बारे में आज हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। These test are very critical because इसके थ्रू जो है तो हमारे ट्रेन्स की ब्रेक्स, एयर ब्रेक सिस्टम है तो उनकी इफेक्टिवनेस और साथ में कंट्रोलिंग एबिलिटी ऑफ ट्रेन्स को क्रू द्वारा इंश्योर किया जाता है। ठीक है, तो इसकी जो प्रोसीजर है वो थ्रू आउट Indian Railway जितने भी डिवीजन्स हैं वो सभी में यूनिफॉर्म है, सभी यही पैरामीटर्स को फॉलो करते हैं। तो आइए देखते हैं कौन से पैरामीटर्स हैं जिनके थ्रू Brake Feel Test और Brake Power Test को कंडक्ट किया जाता है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, Channel पर नए हैं तो Channel को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें जिससे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंच सके। तो स्टार्ट करते हैं Brake Feel Test से। आपने ध्यान दिया होगा कि जब भी कोई क्रू या Loco Pilot एक Train को ओरिजिनेटिंग स्टेशन से ले जाता है तो वह जैसे ही Train स्टार्ट होती है तो वह Brake Feel Test करता है। ठीक है, इसके अलावा या तो जहां भी क्रू चेंजिंग पॉइंट होता है तो वहां पे भी यह टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं to be done, it to be done immediately after start at a station और yard where the crew have taken over the charge. तो जहाँ से वह स्टेशन या वह यार्ड जहाँ से क्रू ने चार्ज लिया है उसके द्वारा यह टेस्ट परफॉर्म किया जाता है। तो इस ट्रेन को, इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए स्पीड लिमिट और प्रेशर की बात करें अगर यहाँ पे, तो on attaining the speed of 15 kmph, तो जैसे ही Train है हमारी, चाहे वह पैसेंजर Train हो या गुड्स Train हो, on attaining the speed of 15 kmph, 15 kmph उसने अटेन कर लिया, तो इस केस में Loco Pilot द्वारा 0.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर, जो कि मिनिमम रिडक्शन होता है, 0.5 kg पर centimetre square is the minimum reduction. ठीक है, तो बीपी प्रेशर जो है 0.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर ड्रॉप किया जाता है थ्रू ए नाइन वॉल्व। और इस केस में अगर डीपीआरएस सिस्टम है, मैंने अभी आपको बताया कि कोई भी पैसेंजर Train या गुड्स Train है, ठीक है, अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे DPRS, that is distributed power rolling stock, जिसके अंदर अगर मेमू की बात करें तो मेमू के केस में ऑटो ब्रेक की बात करेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो ऑटो ब्रेक के थ्रू जो है तो 0.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर का ड्रॉप होता है यहाँ पे। ऑटो ब्रेक की अगर बात करें तो मेमू का जो केस है, main line electrical multiple units, तो इसमें जनरली एक इलेक्ट्रोन्यूमेटिक ब्रेकिंग होती है, एक ऑटो ब्रेकिंग होती है। ऑटो ब्रेकिंग जो होती है वह जनरली Train को as a single pipe graduated release air brake system की भांति या तरह जो है तो कार्य कराया जाता है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान रखना है आपको कि यहाँ पे ऑटो ब्रेकिंग का केस इंपॉर्टेंट है। That means अगर ईपी ब्रेकिंग सपोज फेल हो जाए हमारा, तो उस केस में मेमू को ऑटो ब्रेकिंग के थ्रू जो है तो उसका एयर ब्रेक परफॉर्म किया जाता है। तो इस केस में हमने देख लिया यहाँ पे कि स्पीड जो है 15 के एम पी एच है, on attaining the speed 15 K M P H, और मिनिमम रिडक्शन किया जाएगा, ठीक है, या तो ए नाइन वॉल्व से करे या ऑटो ब्रेक फॉर मेमू, और इस तरह से जो है तो क्रू इसको इंश्योर करेगा। And crew should feel the application of brake, और इस केस में जो है तो ब्रेक एप्लीकेशन होगा, ठीक है। जब भी पॉइंट फाइव के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर ड्रॉप होगा तो crew should feel the application of brake, और उस केस में जो स्पीड ऑफ द ट्रेन है that should be reduce to ten K M P H, ठीक है। तो इस केस में देखिए स्पीड रिडक्शन जो है, जो कि आफ्टर अटेनिंग 15 के एम पी एच करा था, तो वह अब हो जाएगी कितना, 10 के एम पी एच। तो ये था Brake Feel Test। तो आपने जहाँ भी आप ओरिजिनेटिंग स्टेशन है या फिर क्रू चेंजिंग पॉइंट है तो वहाँ पे आपने देखा होगा या आपने सुना भी होगा वॉकी टॉकी के माध्यम से कि क्रू द्वारा यह टेस्ट परफॉर्म किया गया है। इसके बाद हम आते हैं दूसरा टेस्ट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, that is a brake power test. तो Brake Power Test की भी बात कर लेते हैं। तो Brake Power Test जो होते हैं, तो जैसे ही हमारी ट्रेन जो है फर्स्ट ब्लॉक सेक्शन में पहुंचती है, ठीक है, तो फर्स्ट ब्लॉक सेक्शन में पहुंचते ही और ट्रेन का जो स्पीड है वह है 60 टू 70 के M P H for passenger trains और 40 टू 50 के M P H in case of goods train हो जाता है। तो जैसे ही यह स्पीड लिमिट रीच कर जाती है तो Loco Pilot द्वारा पुनः Brake Power Test के लिए तैयारी की जाती है, ठीक है। तो Loco Pilot इस केस में जो है तो 1 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का pressure coaching trains and loaded goods train के अंदर करता है, ठीक है। और अगर एम्प्टी गुड्स ट्रेन की बात करें और तो इस केस में जो है एम्प्टी गुड्स ट्रेन में 0.5 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का प्रेशर बीपी प्रेशर ड्रॉप किया जाता है थ्रू ए नाइन बॉल। और इस केस में मेमू की बात करें अगर, तो मेमू के लिए जो है यहाँ पे देखिए ईपी ब्रेक का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पहले यहाँ पे ऑटो ब्रेकिंग था लेकिन इसको अभी सुधारा गया, ठीक है। और मेमू के केस में यहाँ पे ईपी ब्रेकिंग जो है करके ईपी ब्रेकिंग की जाती है और उसके बाद जो है आफ्टर अ पॉज, अ, उनको रिलीज कर दिया जाता है, ठीक है। अच्छा, तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आप देखेंगे कि इस केस में जो स्पीड का ड्रॉप है, that means, uh, brake power test करने के लिए जो स्पीड का ड्रॉप है, जैसे हमने एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर एप्लीकेशन किया, तो इस केस में जो ट्रेन में ड्रॉप है वह है स्पीड, वह है 30 टू 35 के एम पी एच आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर हम गुड्स ट्रेन की बात करें तो एम्प्टी गुड्स ट्रेन के अंदर अगर हम बात करें यहाँ पे, तो जो प्रेशर का ड्रॉप है वह 20 टू 25 के M P H good train, goods train के अंदर हो जाएगा, ठीक है।
तो 40 टू 50 मीन्स स्पीड जो हो रही है जस्ट हाफ हो रही है, ठीक है। तो पहले वह स्पीड जो थी वह 60 टू 70 के एम पी एच थी और एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर गिराने पर वह स्पीड जो है 30 टू 35 के एम पी एच हो गई है। और इसी प्रकार गुड्स ट्रेन के केस में 40 टू 50 के एम पी एच से वह गुड्स ट्रेन रन कर रही थी और वह स्पीड जो है 20 टू 25 के एम पी एच हो गई है। तो इस तरह से जो है फिर इसके बाद जो है तो पुनः जो है बीपी प्रेशर को 5 के जी अटेन किया जाता है, मीन्स, अ, हमारा जो ट्रेन है वह फुली चार्ज हो जाता है, बीपी प्रेशर चार्ज हो जाता है। और इस तरह से एलपी जो है तो वह ब्रेक की इफेक्टिवनेस को चेक कर लेता है। LP shall observe the effectiveness of brakes and brake power of train. और इन दोनों केसेस में हम देखते हैं यहाँ पे कि ए एफ आई नीडल्स जो होती हैं हमारी, that means air flow indicator, that should be, uh, that comes to be a zero और that means for normal traction will be resumed. तो हमारा जो ट्रेन का रनिंग है वह नॉर्मल कंडीशन में आ जाता है, ठीक है, after, after brake power test and after brake feel test, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी जो कि आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया मैंने। वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स एंड कोलीग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching this video, have a nice day.